बार्वच गुजी पर और जो क्लास 11 को एकिनोम इस चप्टर तो सेंट्रल प्रॉब्लम्स ऑन और जो चल रहा था बेसिकली कुछ बुक्स में यह सेकेंड चेप्टर हैं नहीं फर्स चेप्टर लेकिन टी-आर जन को हम प्रेफर कर रहे हैं तो टी-आर जन में यह सेकंड चे सबसे पहले मैंने पीपीची के बारे में समझाया था एक बार मैं फिर बता दूं प्रोडक्शन पॉसिबिल्टी कर यानि कि यह हमारे किसी भी दो गुड्स के कितने कॉंबिनेशन बन सकते हैं हमारे रिसोर्स और तकनीक की मदद से उसे हम कहते हैं पीपीची और मैंने आपक पीपीची घटेगा तो लेटवर्ट शिप्ट होगा यह रिसोर्स के बढ़ने घटेगी बात हो रही है लेकिन अगर टेक्नलोजी अपडेट बढ़ेगी या घटेगी तो यह हमारा कर्व इस तरीके से आएगा बढ़ेगा तो यह अब बात आती है कि आप कैसे पैचान हुआ यह तकनीक बरबाद हो यह से अर्थ कोई काया सोनामी आई तो इससे हमारे पीपीची क्या होगा घट जाएगा वही अगर हमारा रिसोर्स बढ़ेगा तो क्या वह पीपीची बढ़ जाएगा तो अभी मैं बता हुआ प्रॉपर्टीज ओफ पीपीची यह बहुत कौन केव होती है दूसरा होता है हमारा डाउनवर्ड स्लोपंग का मतलब क्या होता है कि दो गोट्स है एक्स और वाई आप अगर X को बढ़ाओगे तो Y को कम करना पड़ेगा और Y को बढ़ाओगे तो X को कम करना पड़ेगा यानि कि आपको दौनों में से एक goods को ते sacrifice करना पड़ेगा ना इस वह से जो हमारा PPC का कर्व होता है वो हमारा downward sloping होता है यह तो properties की बात थी उसके बाद students कलकी class मैंने आपको opportunity cost के बारे में बताया था एक चीज और देखो यह PPC कर्व बेना बता दिया यह अब तीन point होते हैं एक point यहाँ एक point यहाँ और एक point यहाँ आप से पूछा जाए इस point का नाम क्या है इसे हम कहते हैं unattainable combination इसको हम कहते हैं unattainable combination और इसको कहते हैं fully utilized जो point कर्व के अंदर है वो हम attain कर सकते हैं इसलिए हम इसे unattainable combination कह रहे हैं जो point उसी point पर है direct उसे हम fully utilized कहते हैं यह जितना इस्तिमाल करना है तो उतना कर लिया जो कर्व के बाहर है वो unattainable combination यानि कि हम उसे प्राप्त नहीं कर सकते उसके बाद दो output आते हैं एक आपका actual output और एक आपका potential output आपको वो output आता है जो actual में निकल के आया और potential output आपने वो output आता है जो आपने सोच आता अब इस chapter का एक last topic बटचा है जिसे हम कहते हैं marginal opportunity cost हाला कि पिछली वीडियो में आपको opportunity cost बताया था ऐसे ही आया है आपका marginal opportunity cost और इससे related ही यहीं से आपके numerical start हो जाते है margin opportunity cost देखो जिसके भी नाम के आगे marginal लगा हुआ है it means यहाँ पर किसकी बात हो रही है additional की margin मतलब additional margin मतलब additional जैसे मालूम है यहाँ पर पांच जाए थे पांच दस बीस पंदरा दस यहाँ आपको opportunity cost दे रखे यह अब मैं कहूं इस पर एम उसी निकालो तो देखो marginal का मतलब क्या होता एडिशनल यहाँ 5 था कितना बढ़ गया पांच बढ़ गया कितना घट गया पांच घट गया कितना घट गया पांच घट कितना घट किया हमारा क्या है margin opposite cost यान कि हम जब आपॉस्ट को भड़ा रहे हैं उसमें जो भी चेंजे जारा सुम क्या क्या रहे हैं margin opportunity cost लेकिन इस chapter में आपको margin opportunity cost निकालने का formula दे रखा है margin opportunity cost is equal to change in loss upon change in gain यह formula होता है margin opportunity cost निकालने का delta loss या delta gain या change in loss upon change in gain यह formula कैसे put होता है आपको इन question में दो goods दे रखे होंगे एक goods को माल लिया मैं एक्स और एक goods को माल लिया y इन दोनों goods में से एक की value घड़ती हुई जा रही होगी और एक की value बढ़ती हुई जा रही होगी तो आपको बस for example देखो मैं देता हूँ 10, 20, 30, 40, 50 और यहां देता हूँ 90, 70, 60 40, 10, अब इन दोनों goods को देखो और यह बताओ आप लोग की दोनों में से घड़ती में value किसकी जा रही है एक्स की या वाई की सर वाई की तो वाई का आएगा अब मैं मोच निकालता हूँ घड़ती value किसकी आ रही है इसकी में तो पहलेका तो कुछ नहीं लेंगे हैं न कि हम dash कर देंगे दूसरे ओ कितना घड़ गया 20 घड़ गया यह कितना बढ़ गया 10 बढ़ गया 2010 कितना ही यहां मेरे साथ वाट्सअप पर एड़ हो सकते हैं